Hello friends, study with Mayank की current affairs session में आपका स्वागत है। ये current affair S S C, banking, railway, state P C S, C D S, C A P F, N D A और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है दस अगस्त दो हज़ार इक्कीस। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, गो फर्स्ट एयरलाइन कंपनी ने ओलंपिक में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को कितने साल तक फ्री हवाई सफर देने की घोषणा की है? ऑप्शन ए सात साल, ऑप्शन बी पाँच साल, ऑप्शन सी आठ साल, ऑप्शन डी दस साल। देखिए, घरेलू एयरलाइन कंपनी गो फर्स्ट ने टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार बीस में मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों को बेहतरीन गिफ्ट ऑफर किया है। एयरलाइन ने सात मेडल विनर को गो फर्स्ट, पहले गो एयर जो था, एयर नेटवर्क पर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ्लाइट से पाँच साल तक फ्री में सफर करने की पेशकश की है। ओलंपिक में भारत ने एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। ये खिलाड़ी साल दो हज़ार पच्चीस तक मुफ्त में सफर कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी पाँच साल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्र सरकार ने कैबिनेट सचिव राजीव गौबा के कार्यकाल को निम्न में से कितने दिनों तक के लिए बढ़ा दिया है? ऑप्शन ए दो साल, ऑप्शन बी चार साल, ऑप्शन सी पाँच साल, ऑप्शन डी एक साल। देखिए, केंद्र सरकार ने कैबिनेट सचिव राजीव गौबा को एक साल के लिए सेवा विस्तार किया है। गौबा को दो हज़ार उन्नीस में दो साल के लिए देश का शीर्ष नौकरशाह नियुक्त किया गया था। गौबा ने केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय में सचिव और गृह मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव के रूप में भी काम किया है। उन्होंने चार साल तक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बोर्ड में भी भारत का प्रतिनिधित्व किया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी एक साल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किस राज्य सरकार ने हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया को राज्य के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? Option A Punjab, option B Bihar, option C Jharkhand, option D Uttarakhand. देखिए, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय महिला हॉकी टीम की सदस्य रही वंदना कटारिया पर उत्तराखंड सरकार की ओर से इनामों की बौछार हो रही है। उत्तराखंड सरकार ने वंदना को पच्चीस लाख का इनाम दिया है। साथ ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान और महिला सशक्तिकरण अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उत्तराखंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। टोक्यो ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने भारत को एक सौ इक्कीस साल बाद इस साल में पहली बार एथलीट्स के एथलीट्स में कौन सा पदक दिलाया है? ऑप्शन ए स्वर्ण पदक, ऑप्शन बी रजत पदक, ऑप्शन सी कांस्य पदक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
देखिए टॉपिक टोक्यो ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने जेवेलिन थ्रो प्रतियोगिता में भारत को टोक्यो टोक्यो ओलंपिक में पहला गोल्ड मेडल दिलाया है। जेवेलिन थ्रो प्रतियोगिता के साथ साथ टोक्यो ओलंपिक में भी यह भारत का पहला गोल्ड है। इसके साथ ही Neeraj track and field event में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बन गए हैं। साथ ही वो ओलंपिक के व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण जीतने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी हैं। इससे पहले है जो आपका अभिनव बिंद्रा ने बीजिंग ओलंपिक दो हज़ार आठ में दस मीटर एयर राइफल स्पर्धा में पीला तमगा अपने नाम किया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ऑप्शन ए स्वर्ण पदक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया के किस गेंदबाज ने अपने डेब्यू मैच में हैट्रिक देने वाले दुनिया का पहला गेंदबाज बन गया है? Option A Cameron Green, option B Nathan Ellis, option C Pat Cummins, option C Josh Hazlewood. कि ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज नाथन एलिस ने बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मैच में अपना डेब्यू किया। इस मैच में एलिस ने हैट्रिक विकेट के लिए वे टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू कर डेब्यू पर हैट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं, जबकि टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में पारी की अंतिम तीन गेंदों पर हैट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी भी बन गए हैं। वो ब्रेट ली और एस्टन एगर के बाद टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले तीसरे ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर बन गए हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी नाथन एलिस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में दिग्गज इंटरनेट कंपनी गूगल ने विमान उड़ाने वाली किस पहली भारतीय महिला को उनकी एक सौ सातवीं जयंती के अवसर पर एक डूडल समर्पित किया है? Option A Gautami Srivastava, option B Mansi Tyagi, option C Abha Prabhakar, option D Sarla Thukral. देखिए हाल ही में दिग्गज इंटरनेट कंपनी गूगल ने विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला सरला ठुकराल को उनकी एक सौ सातवीं जयंती के अवसर पर एक डूडल समर्पित किया। सरला ठुकराल का जन्मदिन जन्म जो है वो आठ अगस्त उन्नीस सौ चौदह को दिल्ली ब्रिटिश भारत में हुआ था और बाद में वे वर्तमान पाकिस्तान में लाहौर चली गई। वो एक भारतीय पायलट पायलट डिजाइनर और उद्यमी थी। इक्कीस वर्ष की आयु में एक पारंपरिक साड़ी पहने हुए उन्होंने पहली उन्होंने अपनी पहली उड़ान भरी थी और अपनी पहली उड़ान के साथ उन्होंने इतिहास रच दिया था। सरला ठुकराल ने अपना प्रशिक्षण लाहौर फ्लाइंग क्लब से प्राप्त किया था तथा इस प्रशिक्षण के दौरान सरला ठुकराल ने उड़ान के एक हज़ार घंटे पूरे करने का गौरव भी हासिल किया था, जिससे उन्हें ए श्रेणी का लाइसेंस प्राप्त हुआ था। इस तरह वो ए श्रेणी ए श्रेणी का लाइसेंस प्राप्त करने वाली देश की पहली महिला थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी सरला ठुकराल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के अधिसूचित संरक्षित क्षेत्रों का दौरा करने के लिए घरेलू पर्यटकों सहित सभी भारतीय नागरिकों के लिए इनर लाइन परमिट की आवश्यकता को समाप्त कर दिया है? Option A Ladakh, option B Nagaland, option C Arunachal Pradesh, option D Jammu एवं कश्मीर। देखिए, प्रशासन ने हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश, यहाँ पर आपका लद्दाख छूट गया है, ठीक है, लद्दाख लद्दाख के अधिसूचित संरक्षित क्षेत्रों का दौरा करने के लिए घरेलू पर्यटकों सहित सभी भारतीय नागरिकों के लिए इनर लाइन परमिट की आवश्यकता को समाप्त कर दिया है। इससे पूर्व जो है घरेलू पर्यटकों के लिए भी लद्दाख के भीतरी इलाकों में जाने से पहले अधिकारियों से इनर लाइन परमिट प्राप्त करना अनिवार्य था। इससे पूर्व भारतीय घरेलू पर्यटकों को केवल लेह की नुब्रा घाटी में यारमा गोबो मठ तक ही जाने की अनुमति थी। इसी के साथ लद्दाख के संरक्षित क्षेत्र के निवासी अन्य संरक्षित क्षेत्रों के बिना किसी परमिट के जा सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए लद्दाख। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की मौजूदा अध्यक्ष रेखा शर्मा को हाल ही में कितने वर्ष का कार्यकाल विस्तार दिया गया है? ऑप्शन ए दो वर्ष, ऑप्शन बी तीन वर्ष, ऑप्शन सी पांच वर्ष, ऑप्शन डी चार वर्ष। देखिए, राष्ट्रीय महिला आयोग की मौजूदा अध्यक्ष रेखा शर्मा को हाल ही में तीन वर्ष का कार्यकाल विस्तार दिया गया है। रेखा शर्मा ने सात अगस्त दो हज़ार अठारह को राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है। आयोग का गठन जनवरी उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे के तहत एक सांविधिक निकाय के रूप में किया गया था। आयोग का उद्देश्य महिलाओं की संवैधानिक और कानूनी सुरक्षा सुनिश्चित करना, उनके लिए विधायी सुझावों की सिफारिश करना, शिकायतों का निवारण करना तथा महिलाओं को प्रभावित करने वाले सभी नीतिगत मामलों में भारत सरकार को सलाह देना है। इस आयोग से इस आयोग में केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त एक अध्यक्ष, एक अध्यक्ष, पांच सदस्य और एक सदस्य सचिव होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी तीन वर्ष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन से देश के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माउंट मेरावी में हाल ही में विस्फोट हो गया? Option A Malaysia, option B Japan, option C Indonesia, option D Australia. देखिए, इंडोनेशिया के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माउंट मेरावी में हाल ही में विस्फोट हो गया। दो हज़ार नौ सौ अड़सठ मीटर ऊंचा यह ज्वालामुखी इंडोनेशिया की घनी आबादी वाले द्वीप जावा और वहां के प्राचीन शहर याग्याकार्टा के पास है। माउंट मेरावी इंडोनेशिया में स्थित दर्जनों ज्वालामुखियों में से सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी है और बीते कुछ वर्षों में इसमें लगातार विस्फोट हो रहा है। जावा की पुरानी भाषा के तहत मेरापी नाम का अर्थ है आग बनाने वाला, जो कि ज्वालामुखियों का एक लोकप्रिय नाम है। वर्ष दो हज़ार दस में माउंट मेरापी में हुए बड़े विस्फोट में तीन सौ सैंतालीस लोगों की मौत हुई थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी इंडोनेशिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
किस राज्य के स्थानीय लोगों ने पी एम ओ में एक याचिका भेजकर मांग की है कि नागरहोल नेशनल पार्क, जिसे कि राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, इसमें से रा, राजीव गांधी का नाम हटाकर उसका नाम जनरल करियप्पा नेशनल पार्क रखा जाए? Option A Karnataka, option B Tamil Nadu, option C Andhra Pradesh, option D Telangana. देखिए, कर्नाटक के कोडागू जिले के स्थानीय लोगों ने पी एम ओ में एक याचिका भेजकर मांग की है कि नागरहोल नेशनल पार्क, जिसे राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, इसमें से राजीव गांधी का नाम हटाकर उसका नाम जनरल करियप्पा नेशनल पार्क रखा जाए। दरअसल फील्ड मार्शल के करियप्पा कोडागू से ही थे। जनरल करियप्पा भारतीय सेना के पहले इंडियन कमांडर इन चीफ थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान उन्होंने वेस्टर्न फ्रंट पर भारतीय सेना का नेतृत्व किया था। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान पश्चिमी घाट की तलहटी से लेकर ब्रह्मगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में केरल राज्य तक फैला हुआ है। विशेष रूप से यह पार्क भारत के कर्नाटक राज्य में कोडगु जिले और मैसूर जिले में संयुक्त रूप से स्थित है। इसे राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान के रूप में भी जाना जाता है। इस पार्क को उन्नीस सौ निन्यानवे में सैंतीसवें प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था। यह नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक हिस्सा है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए कर्नाटक। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Have a nice day. Take care.